अगर मैं ये कहूँ क्या हम बचपन से options खेलते आ रहे हैं, पब्लिक पैसा बहुत खो रही है इसमें। Options के अंदर जो सबसे बड़ी खास बात है कि इसमें अगर हम नॉलेज के साथ काम करें कि आप एक रेगुलर इनकम जैसा बना सकते हैं, चाहे आप बाय साइड में हो चाहे आप सेल साइड में हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि बाइंग करो या राइटिंग। मुझे पता है कि शायद ये मेरी बातें बहुत लोगों को पसंद नहीं भी आएगी, because ये आपने नोटिस किया होगा सबको ये चाहिए कि मैं उनको ऐसा कोई गुरु मंत्र टाइप का दे दूं और वो कल से जाके बटन दबाओ माल लाओ टाइप का हिसाब कर देना।
हेलो एवरीवन, आप लोगों को हमारी टेक्निकल वाली सीरीज़ काफ़ी ज़्यादा पसंद आई थी, उसमें काफ़ी सारे लोगों की क्वेरीज भी आई थी, तो हम उसमें भी आगे वाले पार्ट्स निकालते रहेंगे। बट वो सारी क्वेरीज में हमें एक options की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आई थी, तो हम फिर से एक ऑप्शन सीरीज़ के साथ आए हैं, jyoti Ma'am के साथ ही आए हैं, जो आप सबकी फेवरेट है। तो इस बार हम एक options में जो भी एक बिगनर के पास सवाल होते हैं कि क्या होता है options, कैसे होता है, बहुत सारे जो इतने सारे सवाल है कि किसी को स्टार्ट भी करना है options trading कैसे करते हैं, तो उस पर हम आज jyoti Ma'am से सीखेंगे। तो jyoti Ma'am को मैं welcome करता हूँ वापस से इसी podcast पे। हम इस सीरीज़ में ट्राई करेंगे सारे सवाल कवर करने का, बट अगर आपको ऐसा लगता है कोई सवाल छूट गया है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, तो हम वो अगले सीरीज़ में कवर करने का ट्राई करेंगे। तो welcome jyoti Ma'am, आज हम आपके साथ options सीखेंगे। तो मैम, मैंने कहीं पढ़ा था कि F&O सेगमेंट में options 97% कंट्रीब्यूट करता है।
हाँ।
तो ये होता क्या है, और मतलब ऐसा जो अभी हम जो नॉर्मल इन्वेस्टिंग मैं करता हूँ थोड़ी बहुत, तो उससे अलग कैसे है, क्योंकि मेरे को समझ में ही नहीं आता कि कैसे होता है फिर ये।
अ, आज की दुनिया में सब लोगों को क्विक मनी चाहिए।
सही बात है।
सही बात है। अगर मैं आपको ये कहूँ कि एक लॉटरी की टिकट खरीद लो तो आपको लग गई तो रातों रात आप करोड़पति हो जाओगे। यही चीज़ सबके सामने आ गई और सबको ये लग रहा है कि अगर मैं लॉटरी की टिकट खरीदता और मेरा नंबर लग गया तो मैं रातों रात करोड़पति अरबपति पता नहीं क्या क्या हो जाऊंगा। इस चक्कर में सबको options ही चाहिए, because options की जो डेफिनेशन है वो क्या है कि अगर मैं ऑप्शन बाय करती हूँ तो मुझे मैक्सिमम रिस्क कितना है जो मैंने पे किया। मतलब मैंने एक लॉटरी की टिकट खरीदी तो मुझे कितना नुकसान हुआ जितना पैसा मैंने लॉटरी की टिकट के लिए दिया। ये वर्ड याद रखना जो मैंने कहा लॉटरी की टिकट।
जी मैम।
फ्रेंड्स, इसके लिए मुझे माफ़ करना कि मैं ये लॉटरी की टिकट वर्ड यूज़ कर रही हूँ, बट ये मैं को रिलेट करने के लिए कि हमारी सोच कैसी है।
उसके हिसाब से हमको बहुत फास्ट पैसा चाहिए। आज अगर मैं आपसे ये कहूँ कि इसमें पाँच साल की होल्डिंग है मिनिमम और इसमें इतना रिस्क है लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा दो दिन की होल्डिंग है, आप कौन सा प्रेफर करोगे?
मैम दो दिन वाला ही की।
और अगर मैं कहूँ पाँच साल में वो डबल होगा और यहाँ मैं कहूँ दो दिन में वो दस गुना हो जाएगा तो?
मैम वो लालच वाली चीज़ हो ही जाएगी।
यस, वो लालच वाली जो चीज़ होती है वो चीज़ लेके जब हम options में आते हैं तो ये पहले समझ लो कि आप लॉटरी की टिकट खरीद रहे हो रोज़। अब लॉटरी की टिकट रोज़ खरीद रहे हो तो लगेगी या नहीं लगेगी वो आपके हाथ की बात थोड़ी ना है।
सही बात है।
और नहीं लगी तो क्या होगा?
वो पैसा गया,
वो और रोज़ खरीदोगे तो?
रोज पैसा जाता रहेगा।
और market में सबको यही चीज़ अट्रैक्ट कर रही है कि ये options है, तो options में इसीलिए बढ़ रहे हैं। अब जैसे लॉटरी की टिकट कोई खरीद रहा है तो कोई बेच भी रहा है, तो कौन कमा रहा है, लेने वाला या बेचने वाला?
मैम बेचने वाला ज़्यादा लग रहा है।
राइट, अभी वही बात होती है कि बेचने वाला बोलते हैं कि हमने कमाया बहुत, लेने वाला भी बोलता है मैंने कमाया। इसको देखकर सैकड़ों करोड़ों लोग आ रहे हैं कि हम भी कमाएंगे। आज इसीलिए तो सारा ये बिजनेस चलता है लॉटरी का इतना बड़ा। Options के अंदर जो सबसे बड़ी खास बात है कि इसमें अगर हम नॉलेज के साथ काम करें तो मैं ये नहीं कहूँगी आपका हर ट्रेड प्रॉफिटेबल होगा, आप करोड़पति होंगे या नहीं होंगे मुझे वो नहीं पता, लेकिन मुझे ये मालूम है कि आप एक रेगुलर इनकम जैसा बना सकते हैं, चाहे आप बाय साइड में हो चाहे आप सेल साइड में हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि बाइंग करो या राइटिंग। अगर आप नॉलेज के बेस पे काम कर रहे हो with complete discipline and stop losses, then there is no harm. But options में क्या होता है कि हम स्टडी कर सकते हैं। स्टडी करने के दो तीन तरीके हैं। एक तो हम अंडरलाइंग से जो प्राइस आती है उसकी, तो चार्ट्स को स्टडी कर सकते हैं कि सपोर्ट पे है कि रेजिस्टेंस पे है। दूसरा, हम F&O का डेटा पढ़ सकते हैं, उस डेटा के ऊपर हम काम कर सकते हैं। Option Chain है, Option Chain को प्रॉपरली स्टडी करें तो उस पर काम कर सकते हैं। तो हमारे पास यहाँ पे स्टडी करने के लिए जगह है, पोटेंशियल है, और फिर उसके बेस पे हम डिसिप्लिन के साथ काम करें तो हम बहुत कुछ कर सकते हैं। लेकिन अगर वही बात है जैसे सेवन अप सेवन डाउन खेल रहे हैं या लॉटरी की टिकट कर रहे हैं, तो भाई हमको नहीं मालूम क्या होगा। फिर हमने ये सोचा ज़्यादा से ज़्यादा इतना पैसा जाएगा, जाएगा तो जाएगा, आएगा तो बड़ा आ जाएगा। अब एक और चीज़ में यहाँ पे आपने क्वेश्चन पूछा, और वैसे भी मैं ये सेशन करने के मूड में थी और मैंने आपसे रिक्वेस्ट भी किया था कई बार कि जल्दी करिए इसे, पब्लिक पैसा बहुत खो रही है इसमें।
आए दिन मेरे पास मैसेज आ रहे हैं और आप देखिए जो मैंने पिछले कई वीडियोस बनाए हैं आपके साथ में, करीब करीब सभी में या मैक्सिमम में ये लिखा है कि मैंने तीन लाख खो दिए, मैंने पाँच लाख खो दिए, मैंने दस लाख खो दिए, मैंने बहुत बड़ा लॉस कर दिया। और दूसरी बात, आपने कभी कमेंट्स पढ़े हैं? देखिए जितने भी हमने वीडियोस बनाए हैं उसमें जब मैंने पूछा है कि भाई आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, क्या चाहिए, तो इन्वेस्टमेंट के नाम पे हार्डली कोई कमेंट है। यस, चार्ट्स पे भी है थोड़े बहुत, लेकिन अगर 200 कमेंट्स है तो उसमें से 100 से सवा सौ, डेढ़ सौ हमको options पे ही चाहिए।
सही बात है।
Option writing, option buying, intraday option, सिर्फ ऑप्शन ही ऑप्शन पूछ रहे हैं वो। और कई ये लिख रहे हैं कि हम लॉस किए। तो ये सब देख के मैंने आपसे कहा भी था कि भाई options की डिमांड है और हमको करना चाहिए, क्योंकि सबसे बड़ी बात है इसमें लॉस बहुत हो रहा है पब्लिक को। जब मुझे फ़ोन आ रहे हैं, मैसेजेस आ रहे हैं, आज भी लोगों को मेरे से options ही सीखना है, कमाने का तरीका नहीं सीखना है। कमाई तो share से भी होती है, इन्वेस्टमेंट से भी होती है, सबसे होती है, लेकिन उनको ऑप्शन से ही कमाना है, इंट्राडे ऑप्शन से ही कमाना है। मैक्सिमम कमेंट्स है कि निफ्टी, बैंक निफ्टी के इंट्राडे options कैसे ट्रेड किया जाए वो बताइए। नाउ टेल मी कि आप क्या कहोगे।
सही बात है मैम। मतलब और मैम अभी आसपास काफ़ी ग्लोरीफाई भी हो गया है कि मतलब ऐसा रील्स में भी दिखा रहे हैं, कुछ ना कुछ चल रहा है कि क्विक मनी, कितना जल्दी बैठे बैठे पैसा।
तो
तो मैम आज इसी के लिए हम बैठे हैं ये वीडियो में। तो आप हमें थोड़ा options के बारे में समझाओ, क्या होता है। आपने काफ़ी सारे वर्ड्स अभी यूज़ किए, जैसे option chain, option chain, strike price. तो मेरे को अभी समझना है कि ये होता क्या है, क्योंकि स्टॉक में कैसा होता है, बाय सेल होता है, बहुत ईजी लगता है वो चीज़ समझना, बट ये options अपने आप में कितनी ज़्यादा चीज़ें हैं, तो समझ में ही नहीं आ रहा कि कैसे क्या होता है, कैसे चलता है सब।
अगर मैं ये कहूँ, क्या हम बचपन से options खेलते आ रहे हैं?
बचपन से मैम, लेकिन कैसे नहीं समझ में आया।
शर्त लगाते थे,
हाँ।
देखते हो दो पाँच साल के बच्चे भी शर्त लगाते थे। अपने लोग क्या लगाते थे?
हाँ। हाँ, तब तो चॉकलेट पसंद थी तो उसकी लगा लेते थे।
अरे बच्चे बच्चे तो आपस में कुछ भी नहीं लगाते, लेकिन एक शर्त जरूर लगाते थे। क्या आज टीचर आएगी कि नहीं आएगी?
कि हाँ।
नहीं आएगी टीचर, आएगी नहीं आएगी, नहीं आएगी, आएगी, लगी शर्त, लगी शर्त, देख मैं जीत गया तू हार गया, बस यही होती थी ना।
हाँ। हाँ।
वही शर्त को आज कर दो, market बाईस हजार पाँच सौ के ऊपर एक्सपायर होगा, होगा नहीं होगा, होगा नहीं होगा, लगी शर्त, चलो पिचहत्तर पिचहत्तर सेवेंटी फाइव रुपीज़ पर यूनिट की लगी, seventy five multiplied by lot size, लग गई शर्त।
हम्म।
अब market उसके ऊपर गया तो मुझे पैसा मिलेगा, नहीं तो मैं शर्त हार गई।
तो ये जो है ये रियल लाइफ से नहीं मिलता जुलता है।
हम्म।
तो जब वही चीज मुझे पता है कि ये रियल लाइफ से ही बेस्ड है options, तो मेरे एग्जाम्पल वो जो है वो इसी में फिट हो रहे हैं ना भाई।
काफ़ी मिलते
और जब तक ये चीज़ें दिमाग में नहीं बैठेगी तब तक आप ये मान के चलो कि आपको कभी भी options में सक्सेस नहीं मिलेगी। राइटिंग लोगों को लगता है बहुत इजी है, मैं कहती हूँ राइटिंग सबसे टफ है।
हम्म।
क्यों? उसमें अगर मेरा डिसीजन गलत हो गया और गैप अप गैप डाउन हो गया तो उसमें लॉस बड़ा है मुझे।
हम्म।
रनिंग market में तो चलो एक बार मैं उसे प्रोटेक्ट कर सकती हूँ एसएल डाल के। आप देखोगे कभी भी राइटर हमेशा एसएल लगाएगा, बायर नहीं लगाता।
हम्म।
Got it?
Yes ma'am.
तो इसलिए सेलिंग जो है, मैं क्यों डिफिकल्ट बोल रही हूँ, क्योंकि सेलर जो है इतने डिसिप्लिन में चलता है, इतने डिसिप्लिन में चलता है कि पूछो मत। और बायर जो है केयरलेस होता है, ज़्यादा से ज़्यादा प्रीमियम का लॉस है, बस इससे ज़्यादा नहीं है। बस यही जो लाइन है ना, ये सबसे खतरनाक लाइन है options की।
मैम आपने तो ऑप्शन स्टार्ट होने से पहले ही options के लिए काफ़ी डरा दिया मुझे।
बिल्कुल डराया है मैंने, और मैंने जो डराया है वो गलत नहीं डराया है, बिकॉज यही सब तो market में लोग और पार्टिसिपेंट्स और ट्रेडर्स ये फेस कर रहे हैं। उन्हें मेरी बातें पसंद आए या ना आए, बट मैंने भी इसी तरह से स्टार्ट किया था। आज मैं options कर रही हूँ कब से? 2002 से।
हम तब तो शायद तभी के आसपास स्टार्ट हुए थे options.
2001 के आसपास स्टार्ट हुआ था जून जुलाई में, लेकिन मैं 2002 से कर रही हूँ। मैंने भी ये सारे देखे हैं, मैं भी इन सब इमोशन से निकली हूँ और मैं इतना जानती हूँ कि हर महीना मेरा नहीं हो सकता, मुझे बहुत बड़े पैसे नहीं कमाने, कंसिस्टेंट इनकम कमानी है। मुझे करोड़ों अरबों की शीट नहीं आएगी चलेगा, मुझे उतनी शीट आ जाए कि मैं खुश हूँ, मेरा सब काम हो जाए, आराम से काम करूँ, बट जिंदगी भर पैसा आता रहे, ये मेरी इच्छा है।
सही बात है।
मुझे ऐसा नहीं है कि मैं साल दो साल कमाऊं और उसके बाद कुछ नहीं, बस घर पे बैठूं। रेगुलर काम करते रहेंगे, उतना पैसा market देता है।
तो मैम मुझे लगता है कि यही गलतियाँ बहुत सारे हमारे व्यूअर्स भी करते होंगे और कहीं ना कहीं मैं भी करता हूँ। तो आप मुझे एक बेसिक से समझाओ options होता क्या है और कैसे करना चाहिए, उसका एक सही तरीका क्या है।
ओके, सबसे पहले मैं ये बताती हूँ call क्या होता है, put क्या होता है।
ओके मैम।
हम कब call बाय करते हैं, कब put बाय करते हैं या सेल करते हैं। तो ये एक ग्राफ है, इसे अपने चाहे तो टेबल पे रखना, चाहे अपने दिमाग में रखना। तो ये पूरा एक्सपेक्टेशन पे ये टेबल बनता है और हम ट्रेड भी इसी पे करते हैं। ओके, तो अगर मुझे तेज़ी लगती है तो मैं call बाय करती हूँ, राइट?
हम्म।
और अगर मुझे मंदी लगती है तो मैं put बाय करूँगी।
ठीक है।
सबसे पहली बात, इनका नाम call और put क्यों है?
हाँ मैम, मेरे मन में वही सवाल था।
हम आपके मन का सवाल पहले ही पढ़ लेते हैं। तो रिंग टाइम में और आज भी हम जब तेज़ी होती थी तो हम बोलते थे लाओ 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 लाओ, राइट?
ओके।
और किसी को call करना हो, बुलाना हो तो भी हम बोलते हैं आओ।
हम्म।
तो दोनों का साइन ये हो गया, इसलिए इसको call कहते हैं।
अच्छा।
अपसाइड को इशारा भी यही है, कॉलिंग का इशारा भी यही है।
हम्म।
डाउन साइड का
नीचे नीचे।
नीचे नीचे, बेचो बेचो बेचो, गिरेगा गिरेगा गिरेगा, रखो रखो रखो, put Put.
put.
तो जनरली इसी तरह से इसको समझा जाता है।
ओके, तो रिंग की भाषा से ही।
हम तभी से यही, आज भी आप किसी से बोला ए लाओ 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 लाओ, बेचो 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 बेचो, यही यूज करते हो ना।
हम्म।
अच्छा, अब ये चीज बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की है, क्या कि हम call कब राइट करते हैं, राइटिंग या शॉर्ट सेलिंग एक ही बात हो गई।
सही बात है। हम्म।
It is not selling, it is short selling.
अच्छा।
हम बोलते हैं सेल किया, call सेल किया, but that is a common language.
हम्म।
Actual language is call writing या शॉर्ट सेलिंग। लेट्स से हमको लग रहा है कि market नीचे जाएगा।
हम्म।
याद है हमने एक शर्त लगाई थी कि market 22,500 के ऊपर जाएगा, जाएगा नहीं जाएगा, जाएगा नहीं जाएगा।
हाँ।
तो एक उसमें मैंने क्या कहा था, नहीं जाएगा,
हम्म।
कि ये तो नहीं कहा था कि नीचे जाएगा।
हाँ, ये तो नहीं पता
मैंने क्या कहा था,
कि जाएगा या नहीं जाएगा।
तुमने कहा था जाएगा, मैंने कहा नहीं जाएगा, राइट?
हाँ। हाँ।
मैंने ये नहीं कहा था कि नीचे जाएगा, या तो मुझे नीचे लगता है या इसके ऊपर नहीं जाएगा।
हम्म।
Got it?
Yes ma'am.
साइडवेज भी रह सकता है, उसके अगल बगल में भी रह सकता है, रेंज बाउंड भी रह सकता है, बट ऊपर नहीं जाएगा। Can I say that way? ऐसी स्थिति में हम call राइटिंग करते हैं। तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, हमको या तो मंदी लगती है बट तेजी नहीं लगती है। क्या मैं ऐसा कह सकती हूँ?
ठीक है। हाँ मैम।
सेम वे अगर मैं ये कहूँ कि market बाईस हज़ार के नीचे जाएगा, जाएगा नहीं जाएगा, जाएगा नहीं जाएगा, नहीं जाएगा, जाएगा, तो जो बोल रहा है नहीं जाएगा वो ये कह रहा है कि ऊपर जाएगा,
ऐसा ज़रूरी तो नहीं है।
वो ये कह रहा है कि नहीं जाएगा। तो उसके दो मतलब निकलते हैं कि या तो वो ऊपर जाएगा बट नीचे तो नहीं जाएगा।
अच्छा। हम्म। हम्म।
तो इसलिए क्या मैं ऐसा लिख सकती हूँ कि या तो वो ऊपर जाएगा या फिर नीचे नहीं जाएगा।
हम्म।
ऐसी सिचुएशन में put राइटिंग, यस। तो ये जो टेबल है ये हमेशा अपने साथ रखो जब तक ये आपके डीएनए में नहीं आ जाए, राइट?
Yes ma'am.
तो ये है क्या एक्चुअली, इसका प्राइस आता कहाँ से? अंडरलाइन से। अंडरलाइन क्या है? इक्विटी।
अच्छा।
तो इक्विटी के जो स्टॉक्स फ्यूचर्स एंड options में है, तो लेट से फॉर एग्जांपल हमने लार्सन लिया।
हम्म। ठीक है।
अब लार्सन का क्या प्राइस चल रहा है? चौंतीस सौ के आसपास।
हम्म।
तो हम क्या बात कर रहे हैं, लार्सन जो है expiry तक पैंतीस सौ के ऊपर जाएगा कि नहीं जाएगा? तो थर्टी फाइव हंड्रेड के हिसाब से हमारी शर्त लग जाती है, लेट से बीस बीस रुपये पर यूनिट की।
ठीक है।
अब इसमें लॉट साइज है तीन सौ आज की तारीख में जब हम ये रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो बीस इंटू तीन सौ छः हज़ार रुपया।
हम्म। छः हज़ार रुपये।
अब एज अ बायर हमने कौन सी शर्त लगाई है? तेजी की, क्योंकि चौंतीस सौ का भाव चल रहा है, पैंतीस सौ।
तेजी की, हाँ। हम्म।
ये पैंतीस सौ आया कहाँ से? इक्विटी से, अंडरलाइन से, Cash Market से, वहां से हमने लिया।
इक्विटी। अच्छा।
अभी Cash Market में क्या है कि मैं पूरा पैसा देके share उठाती हूँ, फ्यूचर्स में मैं मार्जिन देके share बाय करती हूँ, मतलब एक पोजीशन एक लॉट बाय करती हूँ।
हाँ। हाँ। हाँ।
options में मैं सिर्फ इस अजम्पशन पे कि ऊपर जाएगा या नहीं उसका एक चार्ज देती हूँ कि अगर ये चला गया तो मैं जीत जाऊंगी, अगर ये नहीं गया तो मैं हार जाऊंगी। और हार गई तो जितना पैसा मैंने दिया था बस उतना ही मुझे लॉस होगा एज अ बायर।
अच्छा। ओके। तो मैम अब
जो मैं इतनी देर से आपको समझा रही थी वो चीज,
तो मैम अभी थोड़ा सा बहुत सारे वर्ड्स एक साथ आ गए हैं, जैसे expiry वर्ड एक आ गया।
हाँ, एक एक करके, एक एक करके बताती हूँ। अभी फ्यूचर्स एंड options में last Thursday of particular month जिसमें हम काम कर रहे हैं, वो दिन साढ़े तीन बजे सारे कॉन्ट्रैक्ट्स खत्म हो जाते हैं।
हम्म।
अच्छा एक बात बताओ, जब हम किसी से शर्त लगाते हैं वो कितने पीरियड की होती है?
हम्म।
जिंदगी भर की।
नहीं मैम, वो जब तक वो इवेंट हो ना जाए ऐसा।
तो हमारा ये इवेंट मंथ ऑन मंथ है, तो लास्ट थर्सडे को ये इवेंट खत्म हो जाएगा, शर्त खत्म हो जाएगी।
अच्छा।
वो शर्त जो खत्म हो रही है, जो हमारा ऑप्शन खत्म हो रहा है, वो डेट को expiry डेट कहते हैं। तो हमारे पास at any given point of time three months के कॉन्ट्रैक्ट्स रहते हैं स्टॉक्स।
निफ्टी options पाँच साल, जिसमें वीकली options भी हैं जो हर थर्सडे को एक्सपायर होते हैं, ख़त्म हो जाते हैं, और फ्राइडे को हमें नए मिलते हैं।
हम्म। ओके।
वैसे तो हम उसमें ट्रेड कर सकते हैं पहले भी, लेकिन जो थर्सडे को ख़त्म हो जाते हैं, ज़ीरो हो जाते हैं, उनकी कोई वैल्यू नहीं रहती।
हम्म।
अगर फ्राइडे को भाव आ भी जाए तो उसकी कोई वैल्यू नहीं है। क्यों? क्योंकि वो तो ख़त्म हो गया कल।
ओके।
तो जो expiry वर्ड हम यूज़ करते हैं, मतलब वो ख़त्म हो गया, अब वो ऑप्शन वापस कभी नहीं आएगा। वो पर्टिकुलर मंथ, वो पर्टिकुलर डेट अब कभी वापस नहीं आएगी, इसलिए उसको expiry कहते हैं।
तो जैसा हम share लेके भूल जाते हैं, इसमें वो चीज़ नहीं कर सकते।
Share लेके आप भूल सकते हो बिकॉज वो आपके डीमैट अकाउंट में आपने पूरा पैसा दिया है भाई, यहाँ पे आपने शर्त लगाई है, पैसा कहाँ दिया है?
हाँ। हम्म।
एक तरह से share डीमैट में थोड़ी ना है,
हाँ।
सिर्फ बातों में है। और अगर आप हार गए तो पैसा चला जाएगा, ये हमेशा ध्यान रखना।
Okay ma'am.
मैं कॉन्सेप्ट बता रही हूँ आपको, मैं कोई लीगल टर्म्स पे बात नहीं कर रही हूँ।
हम्म।
मैं एक कॉन्सेप्ट बता रही हूँ कि रियल लाइफ में जो चीज़ है वो ऐसी होती है और market में ऐसे होता है,
ओके। अच्छा।
जिससे आपको ये समझने में आसानी हो जाएगी कि कैसे इसको समझा जाए फॉर लाइफ टाइम।
ओके हाँ।
दूसरी बात, मैंने प्रीमियम बोला तो शर्त का पैसा मतलब मैंने कहा ना कि पिचहत्तर रुपये मैंने दिए इंटू फिफ्टी, वो पिचहत्तर प्रीमियम बोला जाता है यहाँ की टर्मिनोलॉजी में।
हम्म। फिर हाँ।
क्या आप भी Jyoti Budhia Ma'am से एंड टू एंड trading पढ़ना चाहते हैं? If yes, then I have something very exciting to share with you. हमने Jyoti Budhia Ma'am के साथ रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है दी Jyoti Budhia लर्निंग पाथ। इस लर्निंग पाथ में आपको jyoti Ma'am के सभी कोर्सेज का एक्सेस वन गो में मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस लर्निंग पाथ में technical analysis, options trading, open interest based trading और मैम के बाकी सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं। And you know the best part, अगर आप इंडिविजुअली इन कोर्सेज को बाय करते हैं तो आपकी फीस कुछ 1600 टू 2000 के बीच होंगी। But if you buy this learning path, you'll get it for only 999. Isn't that exciting? तो आज ही इस लर्निंग पाथ को सब्सक्राइब कीजिए और jyoti Ma'am से trading सीखिए। Now let's get back to the video.
मैंने एक और वर्ड यूज किया था, लार्सन पैंतीस सौ के ऊपर जाएगा नहीं जाएगा, जाएगा नहीं जाएगा, कितने के ऊपर?
हम्म। पैंतीस सौ के ऊपर।
पैंतीस सौ पे मैंने स्ट्रेस किया था, thirty five hundred, three thousand five hundred, उसको कहते हैं strike price.
हाँ। हम्म। Okay.
Let's say for example हमने एक शर्त लगाई कि आज क्लास में फिफ्टी स्टूडेंट्स आएंगे, आप बोले फिफ्टी से ज़्यादा आएंगे, मैं कहती हूँ नहीं फिफ्टी ही आएंगे,
ठीक है।
या ज़्यादा नहीं आएंगे।
तो लग गई
तो क्या फिगर हमने यूज़ किया है?
फिफ्टी।
मतलब 50 एक बेंचमार्क हमने सेट किया है कि इसके ऊपर।
हम्म।
तो वही चीज़ है, अगर कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो रहा है तो जब तक वो 3500 क्रॉस नहीं करेगा, मेरी शर्त स्टार्ट ही नहीं हुई है तो प्रीमियम जीरो हो जाता है।
हम्म। ओके।
हाँ, अगर रनिंग market में इमीडिएटली मूवमेंट चालू हो जाता है तो प्रीमियम बढ़ना शुरू हो जाता है।
हम्म।
बट अगर हमने उसको लंबा रखा तो प्रीमियम गिरना शुरू हो जाता है।
हम्म। क्यों मैम ऐसा?
ऐसा क्यों होता है? अब मुझे एक बात बताइए कि जब हम लोन पे पैसा लेते हैं तो हम क्यों डरते हैं?
हम्म। क्योंकि मैम उसका ब्याज हर दिन जाता है।
मीटर चालू हो जाता है, बराबर है?
हाँ, मीटर चालू हो जाता है।
तो एवरी डे आपका मीटर चल रहा है,
ठीक है, हाँ।
राइट? यहाँ पे वही मीटर प्रीमियम में से कटते जा रहा है एक तरह से, क्योंकि एक तरह से तो आप जो पैसा दिए वो ब्याज का ही पैसा है ना, शर्त का पैसा क्या है?
अच्छा।
एक पर्टिकुलर टाइम तक ही दिया है ना आपने उस options का पैसा।
हम्म, क्योंकि पूरा पैसा तो नहीं दिया है।
तो एवरी डे वो एक मीटर के जैसे घूमते जाता है और कटते जाता है।
हाँ।
जितना आप उसे अपने पास रखोगे वो कटते जाएगा, कम होते जाएगा, जिसको कहते हैं डीके।
ओके।
अगर ग्रीक्स में बोलूं तो theta decay, time value decay
Theta D K. Okay ma'am.
बोलते हैं ना कि भाई इसका थीटा जा रहा है, इसका थीटा जा रहा है, ये वर्ड सुना होगा।
हम्म। हाँ।
अगर थीटा वर्ड भी यूज किया है तो रुकना अभी, मैं बाद में बताऊंगी जब मैं ग्रीक्स लूंगी तभी।
जी मैम।
डोंट वरी, ग्रीक्स भी समझा दूंगी और मेरे टर्म में बिल्कुल एकदम सिंपल तरीके से समझाऊंगी।
बिल्कुल। हमारे व्यूअर्स की रिक्वेस्ट आएगी तो हम उस पर भी ज़रूर वीडियो बनाएंगे।
बिल्कुल। तो फ्रेंड्स, अगर आपको चाहिए कि मैं ग्रीक्स पे खाली एक वीडियो बनाऊं और उसका ऑप्शन प्राइसिंग पे क्या इफेक्ट होता है, तो भाई आपको मुझे बताना पड़ेगा कि आपको उसकी ज़रूरत है। तो कमेंट में आप मेंशन कीजिए, लाइक करेंगे तो मुझे पता चलेगा कि आपको वाकई में ग्रीक चाहिए, उसके ऑप्शन कैसे प्राइस होती है, क्या होती है, वो वीडियो आपको चाहिए तब ना मैं रिकॉर्ड करूँगी। तो मुझे बताने के लिए तो आपको बताना तो पड़ेगा कि आपको चाहिए, तो वो अब आपके ऊपर है। अगर आपकी रिक्वेस्ट आएगी या डिमांड आएगी तो मैं ज़रूर बनाऊंगी, लेकिन अगर उसके बिना आप लोगों का काम हो रहा है तो फिर आगे बढ़ते हैं और कुछ बनाएंगे।
जी मैम। तो मैम अ, ऐसा अगर थोड़ा सा एक डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे आप एक बार कि Cash Market क्या हो जाता है और ये options वाला जो चीज़ है वो क्या होता है, उनका एक बेसिक डिफ्रेंशिएटिंग फैक्टर क्या होता है?
देखिए, ऐसा है कि Cash Market में जब मैं लेट्स से मैं लार्सन खरीद रही हूँ, मैं एक ही लार्सन खरीद सकती हूँ, सौ भी खरीद सकती हूँ, हज़ार भी खरीद सकती हूँ, लाख भी खरीद सकती हूँ, जो मर्जी है क्वांटिटी खरीद सकती हूँ।
हम्म। हाँ। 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 हाँ।
शर्त है कि मुझे पूरा पैसा देना पड़ेगा।
हाँ।
डिमांड एक्सचेंज की कि तुम पूरा पैसा दोगे तो ही हम आपको बाय करने देंगे, राइट।
हाँ। वो share दे देंगे। हाँ।
बाय करने के बाद वो share मेरे डीमैट अकाउंट में आ जाते हैं।
हम्म।
एक बार वो मेरे डीमैट अकाउंट में आ गए तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं उसे एक साल होल्ड कर सकती हूँ, दस साल होल्ड कर सकती हूँ, जनरेशन्स को दे के जा सकती हूँ कि भाई आप रखो, मुझे, मैंने तुम्हारे नाम पे इन्वेस्ट किया है। आज भी जैसे अपन देखते हैं कि बहुत लोगों के पास निकल के आते हैं share सर्टिफिकेट और उनके डीमैट करवाते हैं, मतलब उनके एंसेस्टर्स ने किया होगा ना ये चीज़ें, दादाजी ने, पापा ने, मम्मी ने, किसी ने भी इन्वेस्ट किया होगा, तो वो सब उनको मिल रहा है ना आज।
हाँ, सही बात है। हम्म। हम्म।
तो तब उन्होंने शायद पाँच दस हज़ार में ही इन्वेस्टमेंट किया होगा, आज वो करोड़ों के बन के आ रहे हैं, कई केसेस सामने आए हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हाँ, मैंने वो देखा है टीवी पे काफ़ी।
हाँ, तो वही चीज़ें होती है कि जब मैं कैश में बाय करती हूँ तो मैं डीमैट में ले सकती हूँ, लेकिन जब मैं options में बाय करते हैं तो उसकी एक सर्टेन टाइम होती है, उसके बाद वो ख़त्म हो जाते हैं।
हम्म। ओके।
लेट्स से फॉर एग्जांपल एक term plan, term plan money back नहीं, सिंपल प्योर टर्म प्लान,
हम्म। हम्म।
अगर कुछ नहीं हुआ इस साल तो
हम्म। तो प्रीमियम जो भरी है वो चली जाती है, अगले साल की भरो वापस से।
वापस भरनी पड़ती है ना कि नहीं, अग, मतलब अगला साल नया प्रीमियम, यहाँ पे अगला महीना नया प्रीमियम, और हर दिन वो कम होते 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 मंथ एंड में जीरो हो जाएगी।
हाँ। अगले साल हर साल भरनी पड़ती है। हाँ। हाँ। Okay.
That is the basic difference between cash equity and options.
Ma'am मैंने ये Stock Options भी सुना है, ये Index Options भी सुना है, तो वो क्या होता है और मतलब फ़र्क क्या है ऐसा?
Stock options हम प्योरली स्टॉक्स की बातें करते हैं, जो स्टॉक्स F&O में है, मतलब फ्यूचर्स में है, डेरिवेटिव्स में है, जिनमें फ्यूचर्स है तो ऑप्शन भी होगा, उसके अलावा नहीं।
ओके।
अभी आज की तारीख में जब अपन ये रिकॉर्ड कर रहे हैं तो ऐसी सिचुएशन में लेट अस से कि ब्लू डार्ट या जीएमडीसी, ये दोनों फ्यूचर्स में नहीं है, ये सिर्फ कैश में है, तो इनमें options भी नहीं है।
हम्म। हम्म। नहीं। हाँ। ओके।
लेकिन यही बात अगर मैं लार्सन की करूं, टाटा स्टील की करूं, एसीसी की करूं, तो ये कैश में भी है, फ्यूचर्स में भी है, और अगर कैश और फ्यूचर्स में दोनों में है तो options में भी होंगे।
ओके।
तो ये एक डिफरेंस है कि options, फ्यूचर्स, कैश, और ये हो गए स्टॉक्स।
हम्म।
अब निफ्टी कैश में तो मैं ट्रेड नहीं कर सकती, बैंक निफ्टी कैश में मैं ट्रेड नहीं कर सकती, सेंसेक्स में कैश में ट्रेड नहीं कर सकती, मिड कैप निफ्टी या मिड कैप इंडेक्स में कैश में ट्रेड नहीं कर सकती।
हाँ। नहीं। नहीं ट्रेड कर सकते हैं।
तो इनको हम फ्यूचर्स में तो ट्रेड कर सकते हैं।
हाँ।
जैसे फॉर एग्जांपल आज की डेट में निफ्टी की लॉट साइज फिफ्टी है, बैंक निफ्टी की लॉट साइज फिफ्टीन की है, तो फिर निफ्टी है, मिड कैप निफ्टी है, सेंसेक्स है, इनके फ्यूचर्स में हम ट्रेड कर सकते हैं।
हम्म। ओके। हाँ।
तो वैसे ही हम इनके options में भी ट्रेड कर सकते हैं।
ओके।
अभी इंडेक्स क्या है ये तो आपको पता है, ये एक बेंचमार्क है।
हाँ।
जैसे Nifty fifty, fifty top companies with market capitalisation, free float market capitalisation से रिलेटेड है, और इसमें डाइवर्सिफाइड करीब करीब हर सेक्टर से टॉप कंपनीज इसमें आ जाती है जो मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से है।
हम्म।
बीएसई सेंसेक्स के अंदर थर्टी स्क्रिप्ट्स है।
ओके। हाँ, बीएसई और बीएसई में
तो वैसे ही बैंक निफ्टी एक सेक्टोरल इंडेक्स है जिसमें सिर्फ बैंकिंग स्टॉक्स है। फिर निफ्टी जो फाइनेंशियल सर्विसेज जो भी प्रोवाइड करते हैं उनसे रिलेटेड है। तो इसी तरह से ये सारे इंडाइसेस है और इनके ऊपर जो options होते हैं वो Index Options कहलाते हैं।
तो मैम एक स्टॉक ऑप्शन में और इंडेक्स ऑप्शन में कोई क्या फ़र्क होता है?
मैं एक डायरेक्ट स्टॉक जैसे बाय करना चाहती हूँ रिलायंस का call ऑप्शन, मुझे रिलायंस में तेजी लग रही है और लार्सन में मंदी लग रही है, या लार्सन में तेजी लग रही है रिलायंस में मंदी लग रही है, तो मैं एक का call ले सकती हूँ, एक का put ले सकती हूँ।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
लेकिन निफ्टी के अंदर मुझे या तो तेजी लगेगी या मंदी लगेगी,
हम्म। हाँ।
दोनों तो तब लग सकती है कि कोई भी डायरेक्शन में जाएगा।
हम्म।
अदरवाइज अगर मैं डायरेक्शन पे काम करूँ तो या तो तेजी वाला या मंदी, दोनों में से एक डायरेक्शन तो पकड़ेंगे।
हाँ।
अगर मैं बायर हूँ, अगर मुझे तेजी मंदी दोनों नहीं लगती तो मैं सेलर बन जाती हूँ, जिसे कहते हैं राइटर।
हम्म। हम्म। ओके।
तो यहाँ पर मैं इंडेक्स बाय कर रही हूँ, वहाँ पे मैं इंडिविजुअल स्टॉक्स में buying selling as per the trend कर सकती हूँ। और दूसरी बात, स्टॉक Options जो होते हैं वो मंथली के हिसाब से होते हैं, जो मंथ के लास्ट थर्सडे पे एक्सपायर होंगे।
ओके।
जैसे अभी आज हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तो फरवरी मंथ है, तो twenty nine February is the last date.
हम्म।
March जो आएगा वो ट्वेंटी एथ मार्च रहेगा।
ओके। ओके, तो उस दिन सारे Stock Options एक्सपायर होंगे और Index Options भी तभी होंगे।
जी बिल्कुल। बिल्कुल, निफ्टी तब ये होगा।
ओके।
लेकिन बैंक निफ्टी वेडनेसडे को एक्सपायर होते हैं वीकली, तो वो ट्वेंटी सेवेंथ मार्च को हो जाएगा।
ओके। तो मैम आप बोल रहे हो कि Index Option सारे वीकली वीकली भी एक्सपायर होते हैं।
वीकली वाले, अगर आप वीकली वाले में ट्रेड करोगे तो जिस डेट का आपने ट्रेड किया, जिस वीक का ट्रेड किया, जिस डेट का ट्रेड किया है, वो उस दिन खत्म हो जाएगा,
ओके।
राइट। तो इस तरह से चलता है कि हमने कौन से दिन का लिया है, और इंडेक्स में ही आपको वीकली मिलेगा और स्टॉक्स में आपको मंथली ही मिलेगा।
ओके।
इंडेक्स में आपको मंथली वीकली दोनों मिल जाएगा।
तो मैम स्टार्टिंग में आपने Option Chain कहा था, तो क्या हम वो देख सकते हैं Option Chain?
बिल्कुल देख सकते हैं। देखिए अभी मैंने ये Option Chain खोला है, यहाँ पे ये किसका है, यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है,
हम्म।
मैम निफ्टी दिख रहा है और ट्वेंटी थ्री फेब्रुअरी दिख रहा है।
मतलब आज की जो हमारी रिकॉर्डिंग हम कर रहे हैं वो दिख रहा है, और ये पूरा आपको यहाँ पे एक Strike Price दिख रहा है।
ओके। हाँ मैम। मैम बट ये यहाँ पे मेरे को बहुत सारे Strike Price दिख रहे हैं।
हाँ, आपको बहुत सारे Strike Price दिख रहे हैं। तो ये जैसे जैसे market चल रहा था, कि मैंने कहा था ना निफ्टी में पाँच साल के options होते हैं, तो अगर एक भी ट्रेड उस पर्टिकुलर Strike Price में हो गया तो वो Strike Price तब तक एग्जिस्ट करेगी जब तक उसकी expiry नहीं हो जाती।
हम्म हम्म। ओके। ओके।
और वैसे भी यहाँ पर इतनी Strike Price एग्जिस्ट होती है। कुछ स्टॉक्स अगर आप देखोगे तो इतनी नहीं रहेगी। क्यों? क्योंकि उनमें वो ट्रेड नहीं हुआ होगा, बिकॉज तीन महीने का ही उसमें पीरियड है expiry का। अब आप यहाँ पे देखिए क्या दिख रहा है आपको,
मैम हर मंथ का एक डेट दिख रहा है मेरे को और वीक का भी डेट दिख रहा है।
और वीक का डेट दिख रहा है सेवेंथ मार्च 2024, फिर फोर्टीन मार्च, देखो बराबर सात सात दिन में है।
हम्म हम्म। Yes ma'am, every seven days में।
उसके बाद आपको मंथली दिख रहा है अप्रैल, अभी फेब चल रहा है तो फेब मार्च अप्रैल, जैसे ही फिर उसके बाद अप्रैल के बाद जून आएगा, क्वार्टरली स्टार्ट हो जाता है।
हाँ मैम, मार्च अप्रैल। हाँ। यस। हम्म।
देखो अब यहाँ पे क्या दिख रहा है, फेब, अभी फेब खत्म नहीं हुआ है, आज जब हम रिकॉर्ड कर रहे हैं इसको फेब खत्म नहीं हुआ, फेब ट्वेंटी नाइन्थ expiry है इसकी।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो मतलब मेरे पास कितने तीन महीने के contract at any given point of time होता है, तो फेब मार्च अप्रैल,
हम्म। अच्छा। ठीक है, फेब मार्च अप्रैल तीन महीने के लिए होंगे।
ठीक है। तो देखो फेब दिख रहा है, आज ये ट्वेंटी नाइन फेब का ही दिख रहा है।
हम्म। हाँ।
फिर मार्च के आपको चार कॉन्ट्रैक्ट्स दिख रहे हैं, फिर अप्रैल का फर्स्ट वीक का दिखेगा, बाकी के बाद में खुलेंगे।
यस। ओके।
अप्रैल की मंथली expiry है, लेकिन उसके बाद मई अभी नहीं दिखेगा आपको।
हाँ। नहीं दिख रहा।
क्यों? क्योंकि है ना उसके लिए पहले फेब expiry होगी, तब मेरे पास तीन कॉन्ट्रैक्ट ओपन होंगे मार्च अप्रैल मई।
ओके।
लेकिन उसके बाद जून आएगा और क्वार्टरली एक्सपायरीज दिख रही है आपको, देखिए जून सितंबर दिसंबर।
हाँ। हाँ।
उसके बाद आपको हाफ ईयरली expiry दिखेगी।
ओके।
तो देखिए यहाँ पे दिसंबर के बाद जून दिसंबर जून दिसंबर जून दिसंबर जून दिसंबर, लास्ट आपको कौन सा दिख रहा है?
दिसंबर ट्वेंटी एट.
तो हो गया ना पांच साल के करीब। आपको लग रहा होगा चार साल, लेकिन हम तो almost start of the year है और ये एंड ऑफ द ईयर है, तो अगर देखा जाए तो पांच साल हो गया ना पूरा।
Okay. हाँ। Yes ma'am.
जून जब चल आ जाएगा, जब जून आएगा, जून की expiry हो जाएगी, तब आपको यहाँ पे जून 2029 दिख जाएगा।
हम्म। हम्म। ओके।
मतलब जुलाई 2024 में आपको जून 2029 दिखेगा।
हम्म। हम्म।
ऐसे चलता है ये।
ओके।
अब यहाँ पे आप देखेंगे कितनी वैरायटी, अभी फिलहाल चार इंडेक्स चलते हैं।
ओके, निफ्टी फिर निफ्टी बैंक निफ्टी।
अब फिर निफ्टी पे हम करते हैं 27 फेब, मतलब ये ट्यूसडेज को एक्सपायर हो रही है।
हाँ। ट्यूसडे, ओके।
तो देखिए उसके बाद पाँच मार्च, बारह मार्च, उन्नीस मार्च, छब्बीस मार्च।
हम्म, दो अप्रैल।
यस, अगर मान लो फॉर एग्जांपल छब्बीस मार्च छुट्टी है तो वो पच्चीस मार्च को एक्सपायर कर जाएगा, एक दिन पहले।
हम्म। ओके।
गॉट इट? अब ये हो गए सारे इंडाइसेस। बैंक निफ्टी का आप देखिए एक साल तक ये चलेगा, लेकिन फिर निफ्टी में आपको तीन ही महीने मिल रहे थे, निफ्टी में पाँच साल मिल रहे थे, बैंक निफ्टी में एक साल मिल रहे हैं।
हम्म। हाँ। एक साल।
ये एनएसई की वेबसाइट है, उस पर से दिखा रही हूँ।
ओके।
अब ये देखो, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं, सारे शेयर्स आते हैं।
Yes ma'am.
अभी लेट से हमने इसमें एक डिक्सन लिया,
हम्म एंड मैम इसका स्टॉक भी है मेरे पास तो।
तो आपके पास स्टॉक है तो देख लो, स्टॉक है ना, ऑप्शन नहीं है ना, तो फिर वो तो डीमैट में है, आप उसे रख सकते हो लाइफ टाइम।
हम्म। नहीं। हाँ। हम्म।
ऑप्शन ले लिया तो सबसे पहली बात, आपको मिनिमम कितनी क्वांटिटी लेनी पड़ेगी, मैं इसको थोड़ा बड़ा कर देती हूँ, बताइए मिनिमम कितनी क्वांटिटी लेनी पड़ेगी।
लॉट अच्छा ये लॉट
यहाँ पे ये लॉट साइज है, एक आइडिया, आइडिया के लिए कि सौ के आसपास है।
ओके। मैम हंड्रेड हाँ।
आपको यहाँ पे मल्टीपल्स ऑफ हंड्रेड दिखेंगे, जैसे यहाँ पे आपको तीन सौ दिख रहा है, यहाँ नौ सौ दिख रहा है सेकेंड लास्ट लाइन में, मल्टीपल्स ऑफ हंड्रेड में दिखेंगे।
हम्म। हाँ। ओके।
इसकी लॉट साइज हंड्रेड है, वो आप इसमें पूरा डिटेल में जाके भी देख सकते हैं। एनएसई से लॉट साइज की शीट भी डाउनलोड कर सकते हैं, N S E India dot com में आपको सब कुछ मिल जाता है।
okay.
तो डिक्सन की अगर आप शेयर्स ले रहे हो तो आप एक भी share ले सकते हो, जितनी आपकी इन्वेस्टमेंट कैपेसिटी हो उसके हिसाब से ही लोगे ना।
हम्म। यस मैम. हाँ।
यहाँ पे ऑप्शन में अब क्या होता है, जो मैं बात कर रही थी स्टार्टिंग में, मेरे पास छः हज़ार रुपये है तो मैं एक share लूँगी, या सात हज़ार रुपये तो एक share लूँगी।
हम्म। हाँ। एक share.
यहाँ पे मुझे लालच क्या आ जाता है कि सात हज़ार में मुझे सौ की क्वांटिटी मिल रही है,
हम्म।
तो मैं जीत गई तो मुझे सौ के हिसाब से पैसा प्रॉफिट आएगा,
हाँ मैम सही।
राइट, पैसा मिलेगा, प्रॉफिट आएगा, जो भी कहना चाहो।
यस।
लेकिन वो ट्वेंटी नाइन्थ फरवरी को ख़त्म हो जाएगा। बल्कि अब तो जो है वो डिलीवरी का सिस्टम हो गया है कि अगर ये इन द मनी बंद हुआ तो मुझे ये पूरे के पूरे सात लाख रुपए दे के सौ share की डिलीवरी लेनी पड़ेगी।
हम्म। ओके।
अगर नहीं है तो फिर पेनाल्टी लगती है, इंटरेस्ट।
अच्छा अगर मैंने expiry के पहले क्लोज नहीं करा मेरा जो भी सौदा था।
हाँ, और जैसे आज फ्राइडे है, अगर इसको हम आज से ही क्लोज करवाना शुरू कर देते हैं, क्यों कि मार्जिन बढ़ जाता है।
हाँ। ओके। अच्छा।
आज फ्राइडे ट्वेंटी परसेंट, मंडे फोर्टी हो जाएगा, ट्यूसडे सिक्सटी हो जाएगा, वेडनेसडे एट्टी हो जाएगा और थर्सडे सुबह सुबह पूरा हंड्रेड परसेंट ले लेंगे आपसे।
हम्म। ओके।
तो सात लाख अगर नहीं हुआ तो फिर आपकी शॉर्ट मार्जिन पेनाल्टी आ जाएगी।
हम्म।
तो इस वजह से आज से ही सब ट्रेड्स करीब करीब ख़त्म होने शुरू हो जाते हैं।
ओके।
इंट्राडे बहुत ब्रोकर अलाउ करते हैं अप टू वेडनेसडे या ट्यूसडे।
बट मैम यहाँ पे मैं एक चीज़ देख रहा हूँ, तो यहाँ मैम put में भी बहुत सारे प्राइजेस आ रहे हैं, call में भी बहुत सारे प्राइजेस आ रहे हैं और सबका प्राइस अलग है। जैसे 7100 का 41.9 है और वही 6700 का 216 है। तो ये ऐसा अलग अलग प्राइसिंग क्यों है और इतनी सारी प्राइसिंग है तो कौन सा बाय करना चाहिए?
देखिए ऐसा है, अभी करंट मार्केट प्राइस क्या चल रहा है,
मैम 6850।
रफली ये प्राइस है।
हम्म
तो सबसे पहले यहाँ पे ये पूरा call options है, ये वाला put options है, राइट।
ओके। हम्म
अब 7100 का अगर हम call बाय कर रहे हैं 41 रुपीज़ में, रफली 40-41, प्राइस क्या चल रहा है,
हम्म हम्म 6854।
राइट। मतलब अब मुझे एक बात बताओ, ट्वेंटी नाइन्थ को expiry है, क्या प्रोबेबिलिटी है कि ये 7100 क्रॉस कर जाएगा चार दिन में?
हाँ।
फोर trading डेज ही तो बचे हैं ना, तो क्या प्रोबेबिलिटी है कि 7100 क्रॉस कर जाएगा,
हाँ, बहुत कम है क्योंकि इतना मोमेंटम आए ना है स्टॉक में।
राइट? और क्या प्रोबेबिलिटी है कि ये 6700 के ऊपर ही, मतलब इसी लेवल पे रहे?
मैम उसकी प्रोबेबिलिटी काफ़ी हाई है।
तो इसलिए जितनी हाई प्रोबेबिलिटी होगी प्रीमियम हाई होगा।
ओके।
और ये जो है ये इन द मनी है, येलो कलर जो आपको दिख रहा है ना, इन द मनी है।
ओके।
तो इन द मनी में ये आपकी करंट मार्केट प्राइस है।
हाँ।
और आप अगर मान लो आप जो 6700 का पूछ रहे थे मेरे से, तो करंट मार्केट प्राइस से ये कितना ऊपर है, वन।
हाँ। हम्म one hundred and fifty four.
तो ये तो इसकी इन द मनी वैल्यू हुई।
Okay.
इन द मनी वैल्यू को इंट्रिंसिक वैल्यू भी बोलते हैं, लेकिन अगर वो वर्ड नहीं बोला जाता है तो इन द मनी तो बोल सकते हो।
अच्छा। यस मैम।
तो वन फिफ्टी फोर तो उसमें ऑलरेडी अभी के हिसाब से जमा वैल्यू है, तो एक्स्ट्रा आप कितना दे रहे हो, पचास एक रुपया ही तो दे रहे हो, राइट।
हाँ। हाँ, टू हंड्रेड रुपीज़ का है जो फिफ्टी रुपीज़.
तो एक तरह से जो ब्याज, जो टाइम वैल्यू है वो आप फिफ्टी दे रहे हो।
यस.
जितना अंदर जाओगे, जितना इन द मनी जाते जाओगे, उतना ही आपका टाइम वैल्यू कम हो जाएगा। अभी यहाँ पर हम बात कर रहे हैं, कह रहे हैं सिक्सटी फोर हंड्रेड, मतलब सिक्सटी फोर हंड्रेड इससे माइनस करें तो कितना होता है, फोर फिफ्टी फोर।
ओके. Four hundred and fifty four.
मैं किससे किसको माइनस कर रही हूँ?
मैम जो करंट स्टॉक प्राइस है और Strike Price है।
तो मैं ऐसा कह सकती हूँ कि मैं स्पॉट यानी कि current market price, Cash price, उससे Strike Price को माइनस कर रही हूँ।
okay. हाँ।
call के लिए इसी तरह से किया जाता है
तो जो भी प्रीमियम की वैल्यू है इस बेसिस पे डिसाइड होती है।
जी। तो अब ये कितनी है,
454।
प्रीमियम कितना चल रहा है अप्रोक्सीमेट?
Four eighty two.
480,
अच्छा four eighty, yes ma'am four eighty.
तो मतलब 26 रुपीज।
Yes ma'am.
जितना अंदर रहेगा उतना उसकी प्रोबेबिलिटी हाई होने के वजह से उसमें एक्स्ट्रा टाइम वैल्यू नहीं रहेगी।
Okay.
हाईएस्ट टाइम वैल्यू आपको यहाँ पे मिलेगी, जिसको हम बोलते हैं एटीएम, एट द मनी। मतलब जो मार्केट प्राइस है और Strike Price है वो ऑलमोस्ट सेम है, क्योंकि उसको क्रॉस करने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है।
ओके.
अगर लेट्स से आप कॉलेज जा रहे हो, आपकी कल एग्जाम है, आप आज पढ़ने बैठो तो आप 95 लेके आओगे, उसकी क्या प्रोबेबिलिटी है?
हम्म। हम्म। मैम बहुत कम।
ना के बराबर। पूरे साल पढ़ाई नहीं की, बस खाली एक ही दिन में आपको पढ़ना है और 95 लाना है।
हाँ। हाँ, नहीं करी तो फिर बहुत मुश्किल है, नहीं होगा मतलब।
और यही अगर आपने पूरे साल पढ़ाई की है मन लगा के एकदम से कंसंट्रेशन के साथ में, और पेपर भी अच्छे से दे के आ रहे हो, तो क्या प्रोबेबिलिटी है 95 लाने की?
हम्म। मैम बहुत ज़्यादा मतलब।
बढ़ जाती है, राइट?
हाँ।
तो वही चीज यहाँ पर है कि दिन बचे हैं 4, वहां पर वो उसको क्रॉस करेगा या नहीं, उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है, उसके ऊपर प्रीमियम डिसाइड होता है।
हम्म। हम्म। ओके।
अब आप ये सोचो, मान लो मैंने इसका ब्याज दिया एक तरह से 103 रुपया या 104 रुपया।
हम्म।
अब 4 दिन में इसने 6900 क्रॉस नहीं किया तो एवरी डे ये डेप्रिशिएट होते जाएगा, और डेप्रिशिएट होते होते 4 दिन में 100 रुपया चला गया।
हाँ मैम। हाँ।
ये 100 रुपया है एक्चुअली, सच्ची बताओ,
हाँ मैम।
100 ही रुपया है?
हाँ मैम।
ये लॉट साइज 100 है, ये एक यूनिट का 100 रुपया है, मतलब 100 मल्टीप्लाइड बाय 100, 104 मल्टीप्लाइड बाय 100, 10,400 रुपया आप 4 trading डेज का दे रहे हो।
ओके। अच्छा। ओके। ओके।
प्रोबेबिलिटी क्या है?
मैम कम है।
तो फिर आप ये सोचो कि अगर ये इमीडिएटली बढ़ के इसमें 10 या 20 रुपया या 25 रुपया आपको मिल गया, आप प्रॉफिट बुक कर लोगे, लेकिन अगर वो दिन भी आपके फेवर में भाव नहीं आया तो प्रीमियम कम हो जाएगा।
हम्म। हम्म। हाँ मैम।
और उस लेट से अप्रोक्सीमेट रफली 4 दिन बचे हैं, मैं 4 दिन से डिवाइड कर दूं तो 25 रुपया मिनिमम इतना तो कम होगा ही होगा।
हाँ। एक दिन का। हाँ।
तो ये गए 2500 रुपये।
हाँ मैम।
प्रॉफिट आप कितने में बुक कर रहे थे? 2500 में, मतलब दस प-, हजार पंद्रह सौ में
नहीं, वो तो दस हज़ार पंद्रह सौ में।
ये गए एक दिन के। अब दूसरा दिन, अब दूसरे दिन में उसको और ज्यादा बढ़ना पड़ेगा, तब जाके आपका वो जो प्रीमियम खत्म हुआ था वो बढ़ेगा।
हाँ। हाँ।
आप कई बार देखते होंगे और ये बहुत लोगों की मेरे पास क्वेश्चंस आए कि मैंने जब ऑप्शन लिया था तब ये प्राइस था share का, अब share का प्राइस तो काफी बढ़ गया लेकिन मेरा ऑप्शन का प्राइस डाउन है।
हम्म। हाँ, तो मैम ऐसा क्यों होता है?
क्यों? दिन निकल गए,
अच्छा, तो जो हमारे दिन की जो वैल्यू मीटर चालू वाली जो बात थी, तो रोज मीटर से पैसा कट रहा है।
वो मीटर चल रहा है, बिल्कुल, तभी तो मैंने कहा पांच दिन से ज्यादा रखना नहीं, वापस कर देना। अब यहाँ तो मेरे पास पांच दिन भी नहीं बचे, तो एक ही दिन में नहीं हुआ तो वापस कर देना market को, फिर बाद में अगले दिन फिर देख लेना।
हम्म।
अगर इसमें मूवमेंट आए तो लेना, नहीं आए तो मत लेना। देखिए मैं ट्रेड नहीं बता रही हूँ अभी, मैं ये बता रही हूँ basics options को देखा कैसे जाता है, क्योंकि हमारे यहाँ ऐसा है कि बहुत लोगों को यही नहीं मालूम कि हम क्या चीज़ ले रहे हैं और उसका क्या होगा, गलत होने पे और सही होने पे।
ओके। हम्म। हाँ मैम।
गलत होगा या सही होगा तो बात की बात है,
तो मैम इसमें जैसे अगर हम बाय करते हैं तो उसको वापस कैसे देते हैं?
सेल करके,
तो जैसे अगर मैंने कुछ भी खरीदा है तो मैं उसे सेल कर दूं तो मेरी वो पोजीशन से मैं बाहर आ जाऊंगा।
हाँ स्क्वायर ऑफ हो गई।
ओके।
और अगर आपने शॉर्ट किया है, प्राइस बढ़ जाती है तो आप बाय कर लेंगे, स्क्वायर ऑफ हो जाएगी।
हम्म। हम्म। ओके।
तो बढ़ जाएगी तो मतलब आपने शॉर्ट किया समझो 104 में, प्राइस बढ़ के 125 हो गई, तो आपको बीस बाय इक्कीस रुपए का नुकसान हो गया ना, आप उतने में स्क्वायर ऑफ कर दो।
हम्म।
और अगर प्राइस दो दिन भी वहीं रह गई तो तीस चालीस रुपए मिल गए ना।
हम्म। हाँ।
तो ये जो चीज है ये बायर और सेलर के बीच की लड़ाई जिंदगी भर चलती रहेगी options में।
अच्छा।
और जो इसे समझ लेगा वो कुछ हद तक हमेशा कुछ हद तक कमाते रहेगा।
हम्म।
कंसिस्टेंट इनकम करिए, एक ही बार में इनकम मत करिए।
ठीक है।
अच्छा एक बात बताओ, मैंने ना कई बार ऐसे यूट्यूब का देखते हैं तो एक दो जगह देखा था, महाराजा थाली करके है और उसमें कुछ शर्त रखी जाती है, ये कोई खा लेगा तो उसको दो हज़ार रुपया पाँच हज़ार दे।
हाँ।
अगर वैसी थाली आपके सामने रखी जाए तो क्या आप उसे खा सकते हो?
नहीं मैम, वो रखते ही इसके लिए है क्योंकि वो नहीं खाई जाती है।
बराबर है।
हम्म।
लेकिन अगर उसमें से मैं एक एक पार्ट आपको रेगुलर देते रहूं तो आज ये चीज़ दे दी, कल दूसरी चीज़ बना के दे दी, परसों तीसरी चीज़ बना के दे दी, ऐसे अगर वो आपके घर में हो जाए तो
हम्म। हाँ, फिर तो खा लेंगे।
तो वही मैं कह रही हूँ, मैं एक साथ इनकम करने जाऊंगी नहीं होगा, मैं रोज थोड़ा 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 कमाऊंगी, कंसिस्टेंट इनकम, उस पे मेरा फोकस है, ना कि एक ही साथ पैसा कमाना।
हम्म। ओके।
market रोज देगा, रेगुलर देगा, रोज नहीं देगा लेकिन रेगुलर देगा, लेकिन एक ही बार में मांगोगे तो मुश्किल हो जाएगी।
हम्म।
अब ये साइड put है, put में यहाँ पे लेटर से हमने सात हज़ार की put बाय की।
हम्म। ओके।
कौन सी put बाय की?
Seven thousand.
Market क्या चल रहा है,
Six thousand eight fifty four.
Right?
Yes ma'am.
मतलब
Four one forty six.
इन द मनी हुआ, Yellow colour is in the money,
Yes. Okay.
White colour is out of the money. और ये जो बीच में लास्ट येलो call साइड और लास्ट येलो put साइड, ये एट द मनी कहलाते हैं।
Okay.
ओके, तो यही देखो मार्केट प्राइस चल रहा है सिक्स एट फाइव फोर, तो इसी हिसाब से ये एट द मनी कहलाते हैं, मतलब ऑलमोस्ट सेम।
Yes. Same, हाँ।
ये आउट ऑफ द मनी जो दूर, जिसे कहते हैं दूर, आउट, करंट मार्केट प्राइस से दूर है, आउट, तो वो आउट ऑफ द मनी हो गए।
ओके, जो प्राइस से दूर है, आउट।
तो यहाँ का प्रीमियम कितना है? दो सौ पाँच।
दो सौ पाँच रुपये।
तो अल्टीमेटली दोनों के बीच का डिफरेंस पचास के आसपास है, तो आपकी प्रीमियम तो पचास ही हुई।
हाँ। हम्म।
अब यहाँ पे मैंने क्या किया है, ये स्ट्राइक है और ये करंट मार्केट प्राइस है।
ओके।
तो put के लिए हम हमेशा स्ट्राइक माइनस स्पॉट या करंट मार्केट प्राइस इस तरह से कैलकुलेशन के लिए यूज करते हैं।
ओके, तो तो put में उल्टा होता है बेसिकली, स्पॉट मतलब call में स्पॉट माइनस स्ट्राइक होता है, put में स्ट्राइक माइनस स्पॉट होता है।
अभी बाइंग हो या राइटिंग, फॉर्मूला चेंज नहीं होता है, सिर्फ मतलब चेंज होता है।
ओके।
इन शॉर्ट, जो बायर का प्रॉफिट है वो सेलर का लॉस है।
हम्म।
बायर का profit unlimited less premium paid, तो सेलर का loss unlimited less premium received.
okay. Okay.
क्योंकि बायर प्रीमियम पे करता है तो सेलर को वो प्रीमियम मिलता है।
हम्म। वो मिलता है।
सेलर मतलब राइटर, यहाँ पे मैं राइटर के पर्से से बात कर रही हूँ, राइट?
ओके। ओके, हाँ। यस।
बायर को लॉस कितना है
जितना प्रीमियम भरा है
तो वो किस को जाएगा, तो सेलर को कितना प्रॉफिट हुआ?
सेलर को, सामने जिसने बेचा है, जितना मैंने प्रीमियम भरा है।
तो सेलर को ये मालूम है कि मेरी प्रॉफिट लिमिटेड है लेकिन मेरा रिस्क अनलिमिटेड है।
हाँ।
वो अपने स्टॉप लॉस पे बहुत केयरफुल रहते हैं।
ओके।
बायर्स उतने केयरफुल नहीं रहते हैं, लेकिन कभी गैप अप गैप डाउन हो जाता है तो वो एक दिन काफ़ी होता है बहुत बड़ी इनकम खाने के लिए।
ओके।
मतलब उनकी इनकम चली जाती है, लॉस में आ जाते हैं वो लोग।
तो मैम सेलर्स को कितने प्रीमियम या तो उनको तो प्रीमियम मिलता है, तो उनको रुपए कितने देना होता है उसमें?
मार्जिन देना पड़ेगा उनको एज अ सिक्योरिटी, जैसे फ्यूचर्स में मार्जिन देते हैं ना, वैसे इसमें भी मार्जिन देना पड़ेगा।
ओके। हाँ।
जहाँ पे रिस्क अनलिमिटेड हो जाए वहाँ सिक्योरिटी देनी पड़ती है।
ओके।
जहाँ पे पता है कि इससे ज़्यादा रिस्क नहीं है तो वहाँ पे प्रीमियम देना पड़ता है, और अगर मैंने कोई स्ट्रैटेजी बनाई है एज अ स्प्रेड तो थोड़ा मार्जिन देना पड़ सकता है।
ओके।
तो ये जो है ये बेसिक कॉन्सेप्ट है। मेरी सबसे रिक्वेस्ट है कि जब तक ये नहीं मालूम हो, ये नहीं मालूम हो कि हमको आएगा पैसा कि जाएगा, जाएगा तो कितना जाएगा, आएगा तो कितना आएगा, हमको कितना रिस्क लेना है। अब इसी पे अगर मैं बात करूं, अभी जैसे मैंने आपसे कहा कि एक सौ चार रुपये मतलब दस हज़ार चार सौ है।
हम्म। हाँ।
अब प्रोबेबिलिटी ये है कि चार दिन में ये प्राइस आएगा, अगर नहीं आएगा तो क्यों लेते हो ये रिस्क?
हम्म।
ज़्यादा से ज़्यादा एक दिन की रिस्क लो।
हम्म।
और अगर आपके पास पूरा महीना बचा हुआ है तो पूरे महीने के हिसाब से अगर इसका प्रीमियम देखा जाए तो लेट से डेढ़ सौ दो सौ रुपया हो गया।
हाँ।
वो बीस हज़ार का आप ऑप्शन खरीद रहे हो, इतना बड़ा खरीदना चाहिए? तो सबसे पहली बात, ये कितना ऊपर जा सकता है,
नहीं मैम। ओके।
अगर आपको उसकी नॉलेज नहीं है तो मत खरीदो।
तो मतलब वही कि अपना रिस्क और प्रॉफिट।
अगर मान लो फिर भी आपको खरीदना है, आपके पास किसी ने टिप दी है या कुछ भी आया है, कोई इन्फॉर्मेशन आई है, या आपको लग रहा है कि भाई बहुत लोग आजकल गट फीलिंग पे ही काम करते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है, बट फिर भी काम करते हैं, मुझे ऐसा लगता है, मुझे ऐसी गट फीलिंग हो रही है, ये ठीक है, कितना भी मैं बोलती हूँ लेकिन वो गट फीलिंग बीच में लोगों की आ ही जाती है।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो उससे अगर लगता है और बीस हज़ार देना ये कहाँ तक जायज़ है? जो मैंने अभी बताया था थोड़ी देर पहले कि options एक पर्टिकुलर टाइम पे ज़ीरो हो जाएंगे, तो बीस हज़ार के options अगर मैं ले रही हूँ, मैं कितना रिस्क उठा सकती हूँ?
हाँ।
चार हज़ार, पाँच हज़ार, लेट से मैं उतना उठा, उठा रही हूँ, पच्चीस टका जो मैंने प्रीमियम भरा है उसका पच्चीस से तीस टके का मैं रिस्क उठाना चाहती हूँ, तो एग्जैक्टली वही आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए।
हाँ। हम्म।
और stop loss hit is a stop loss hit.
Okay. तो
वहां पे आके टू माइंड्स में नहीं होना है। अगर आपको फिर से मूवमेंट लगे, फिर से बाय करना। जब हम बाय करते हैं options पर्टिकुलरली, हमारे पास दो वैरायटी के स्टॉप लॉस होते हैं, एक तो प्राइस स्टॉप लॉस, दूसरा टाइम स्टॉप लॉस।
हम्म। ओके।
क्योंकि मीटर चल रहा है मेरे भाई।
तो मैम ऐसा मैं फिर डे फिक्स कर सकता हूँ, उस पर मेरे को क्लोज करना है पोजीशन।
हाँ, अगर मैंने बोल दिया कि मैं चार या पाँच दिन रखूंगी तो बस पाँच वर्किंग डेज या इंक्लूडिंग सैटरडे संडे जो भी डिसाइड किया है, अपने प्लान को चेंज मत करना बीच में।
ओके।
अगर आपने सोचा मैं पाँच हज़ार का रिस्क उठाऊंगा या पाँच दिन के बाद सौदे स्क्वायर ऑफ कर दूंगा, तो वो होना ही होना चाहिए जो पहले आएगा।
हम्म। हम्म। ओके।
वहां पे आके टू माइंड में नहीं होना है।
Okay ma'am. तो ma'am
It is your business.
बिजनेस में हम कितने रिजिड होके बैठते हैं कि नहीं भाई मुझे ये काम इस ढंग से करना है, ये हमारी प्लानिंग है, इस तरह से हम काम करेंगे।
हम्म।
ऐसे थोड़ी हो सकता है एक अपने तरीके से जा रहा है, एक अपने तरीके से जा रहा है। लेकिन trading में हम सब अपने हिसाब से सेटिंग कर लेते हैं, है ना?
हम्म सही बात है।
जैसे मुझे पसंद है वैसे काम करूंगी, राइट? और बिजनेस में मैं किसी की नहीं सुनती, तो ये मेरा बिजनेस है या आपका बिजनेस है।
सही बात है।
क्यों? क्योंकि इसमें से आपको पैसा निकालना है। जहाँ से पैसा आना होता है ना, वो बिजनेस होता है। और हर बिजनेस के कुछ रूल्स होते हैं,
ओके।
लेकिन अल्टीमेटली हर बिजनेस का एक ही रूल होता है
प्रॉफिट।
कि कैपिटल खत्म नहीं होनी चाहिए।
यस।
प्रॉफिट फिर अपने आप आता है, सेकेंडरी है, बट अगर कैपिटल खत्म हो गई तो वापस खड़े कैसे होंगे?
हाँ मतलब कैपिटल मार्केट नाम ही उसमें है कि कैपिटल के बगैर।
कोई भी बिजनेस हो, कैपिटल खत्म कर दी तो वापस कैसे खड़े होगे लाइफ में?
हाँ। सही बात है मतलब।
तो ये चीज कैपिटल प्रोटेक्शन, मतलब आप बिजनेस भी कैपिटल जीरो होने तक नहीं कर सकते।
हम्म।
कहीं ना कहीं आपको डिसीजन लेके बीच में लॉस मेकिंग कंपनी को बंद करना पड़ेगा। तो वही चीज़ यहाँ पे भी है, अगर आप मार्केट में options में लॉस कर रहे हैं तो आपको अपनी पोजीशन स्क्वायर ऑफ करनी ही पड़ेगी, तभी आप लॉन्ग टर्म तक सर्वाइव कर पाओगे। यही मेरी आपको सजेशन है।
तो मैम अगर मेरे को ऑप्शन स्टार्ट करना है तो एक कितना कैपिटल से मैं स्टार्ट कर सकता हूँ? जैसे Cash Market में तो कैसे मैं छोटे अमाउंट से भी स्टार्ट कर सकता हूँ, एक क्वांटिटी एक शेयर बाय करके। तो options में मेरे को कितना कैपिटल लेके आना पड़ेगा या आना चाहिए मेरे को?
मैं ये कहूँ कि आपको ऑप्शन से ही क्यों स्टार्ट करना है?
बट मैम अगर मैं अगर इक्विटी कर रहा हूँ पहले से, तो अगर मेरे को options में आना है तो फिर मैं कैसे आऊँ?
हम्म तो आपका जो भी कैपिटल है, फ्री कैपिटल, कैश, उसका सिर्फ दस परसेंट इसमें लगाइए और वो दस परसेंट में से फिफ्टी परसेंट खत्म हो जाए इस महीने तो पोजीशन स्क्वायर ऑफ कर देना।
ओके। हम्म।
लेट्स से आपके पास लाख रुपए है, नाइन्टी थाउजेंड बैंक में रखिए, टेन थाउजेंड इसमें लगाइए। वो टेन थाउजेंड का अगर फाइव थाउजेंड हो गया, वहीं पे सारी पोजीशन खत्म, ये महीने कोई काम नहीं करोगे।
हम्म। ओके।
फिर अगले महीने वापस उसमें और पाँच हज़ार डालिए। अगर आपने ऐसे तीन महीने तक एक भी महीने में पैसा नहीं कमाया तो आपका कितना नुकसान हो गया? पंद्रह हज़ार का।
पंद्रह हज़ार।
पंद्रह हज़ार का नुकसान करके साइड हट जाइए, सीख कर समझ के आइए कि यहाँ पे पैसा क्यों जा रहा है।
ओके हाँ।
छोटे से कैपिटल से आप नुकसान करके निकल गए, तीन महीने तक अगर पैसा नहीं आया तो मतलब कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो गलत चल रहा है, तो हट जाइए।
हाँ मैम।
और अगर आपको उसमें से पैसा आ गया लेट्स से दस हज़ार का पंद्रह हज़ार हो गया तो पाँच हज़ार उठा के साइड में वापस डाल दीजिए, बैंक में हो गया नाइन्टी फाइव।
हम्म। हम्म।
फिर अगले महीने फिर लेटर से और पाँच हज़ार आ गया, बैंक में रख दीजिए, लाख हो गया। फिर ऐसे करते जाइए, इस तरह से काम कीजिए। लेकिन अब एक लाख रुपए को टच मत करना। जिस दिन एक लाख का डेढ़ लाख हो जाता है फिर या दो लाख हो जाता है तो वो एक लाख को परमानेंटली एफडी कर दो, टच भी मत करना वो कैपिटल को।
हम्म। अच्छा।
फिर प्रॉफिट वाले एक लाख से वापस ये प्रोसीजर ऐसे ही शुरू करना।
ओके।
मतलब मुझे अपनी कैपिटल कभी नहीं बढ़ानी है।
अच्छा, तो मतलब आप बोल रहे हो कि जितना कैपिटल है उसका छोटा पोर्शन ही करो और धीरे धीरे अपनी कैपिटल प्रोटेक्ट करते रहो।
हाँ, और जो प्रॉफिट आता जाए,
हम्म।
प्रॉफिट उससे जो अच्छे ब्लू चिप कंपनीज है उनमें एसआईपी करते जाइए।
तो options में छोटा ही काम करना है लेकिन कंटिन्यू करना है।
एक बात बताओ, आपने बहुत लोगों से सुना होगा कि वो लोग ऑप्शंस ट्रेड करते हैं।
हाँ मैम।
मुझे ये बताओ कि उनमें से कितने जन options का एक्चुअल बेसिक जानते हैं कि options क्या होता है?
हाँ मैम, काफ़ी कम है। मतलब मेरा एक दोस्त करता था, मैंने उससे पूछा कि options मुझे भी सीखना है, बता क्या होता है वो वो लेकिन समझा नहीं पाया मुझे सही से कि options होता क्या है। तो मैम वही अभी अवेयरनेस की तो कमी बहुत ज़्यादा ही है कि
अवेयरनेस की कमी की बात बाद में करना, लोगों को कमाने की जल्दी है, नॉलेज की जल्दी नहीं है।
सही बात है।
ये आपने नोटिस किया होगा, सबको ये चाहिए कि मैं उनको ऐसा कोई गुरु मंत्र टाइप का दे दूं और वो कल से जाके बटन दबाओ माल लाओ टाइप का हिसाब कर दे। मैं सबसे पहले मैं एक बात करती हूँ कि बेसिक क्या है, options होता क्या है, क्योंकि हम लोग options में काम करते हैं और लोग भी काम करते हैं कि मैंने दो तीन महीने में तीन चार लाख रुपया खो दिया। अब मुझे ये बताओ, ऑप्शन बाइंग में दो तीन महीने में तीन चार लाख रुपया आदमी कैसे खो सकता है? मतलब ये कि उन्होंने मल्टीपल लॉट्स में काम कर लिया और इस इंटेंशन से कि प्रीमियम का ही मैक्सिमम लॉस होगा।
हो सकता है।
अरे भाई, maximum loss is up to premium, बात तुम्हारी ठीक है, but that is hundred percent of your capital.
True.
तो अब जब मैं लॉटरी की बात की तो क्या मैं ये कह सकती हूँ कि लॉटरी की टिकट जो है वो छोटे अमाउंट की होनी चाहिए कि पचास हजार लाख रुपए की होनी चाहिए?
मैम छोटे अमाउंट की होनी चाहिए टिकट अगर खरीदनी है तो।
लाखों की तो लॉटरी हम नहीं खरीद सकते, तो फिर हम लाखों के options कैसे बाय कर लेते हैं और उसको स्टॉप लॉस नहीं लगाते हैं कि maximum loss is only up to premium.
नहीं।
राइट? और उसको ज़ीरो कर देते हैं, पूरा कैपिटल वाइप आउट हो जाता है भाई।
काफ़ी
और उससे भी कड़क चीज़ जो मैंने सुनी है और देख रही हूँ जो मुझे तकलीफ देती है कि उसके लिए भी एक कॉमन रिटेलर जो है ना वो लोन पे पैसा लाता है।
सही बात है।
अब तुम सोचो कि ये लॉटरी टाइप की टिकट खरीदने के लिए कभी सुना है लोग लोन पे पैसा लाते हैं और लॉटरी की टिकट खरीदते हैं? नहीं लगी तो?
नहीं मैम, वही मतलब उसमें चांसेस कितने कम है।
तो फिर और उसमें भी वो एक साथ ही पचास हजार रुपया लगा देते हैं एक एक लॉटरी टिकट में तो।
तो मैम वो तो सब ख़त्म ही हो जाएगा।
हाँ, तो आपके क्वेश्चन का यही आंसर है कि 97% यहाँ पे इसीलिए आए हैं कि वो रातों रात करोड़पति बन सके, but basics is not clear और इसी वजह से इतना बड़ा बड़ा लॉस हो रहा है। मुझे पता है कि शायद ये मेरी बातें बहुत लोगों को पसंद नहीं भी आएगी, बिकॉज सबको इमीडिएटली गुरु मंत्र चाहिए कि मैं कैसे कमाऊं, और मेरा हमेशा से ये रहा है कि मैं आपको कॉन्सेप्ट बताऊं और धीरे-धीरे आप कमाना शुरू कर दो और इस स्टेज पे आ जाओ कि आप रेगुलर कमाओ, एक साथ बड़ा फिगर नहीं, लेकिन उतना कमाओ कि आप जिस इंटेंशन से इस मार्केट में आए हो वो पूरा हो जाए। अच्छा, आप मुझे बताइए, अपने यहाँ कितने लोग आते हैं और क्या कहते हैं, हमको कोई रास्ता बताइए कि कंसिस्टेंट इनकम हो।
हम्म।
कभी कोई आया ये बोल के कि भाई मैं एक लाख रुपया आज रात को लगाऊं और मुझे महीने में एक करोड़ रुपया की इनकम हो?
नहीं मैम, ऐसा तो कोई हाँ हाँ।
सब कंसिस्टेंट इनकम मांगते हैं, तो फिर कंसिस्टेंट इनकम पे रुकिए ना। आप आते हैं कंसिस्टेंट इनकम के ऊपर और चाहिए आपको इमीडिएटली, और वो भी बहुत बड़ा अमाउंट।
मतलब आप कह रहे हो कि एकदम एक्सपेक्टेशन बहुत गलत हो गई है लोगों की।
प्रैक्टिकल में गलत हो गई है। जस्ट एक छोटी सी बात करना चाहती हूँ, एक एग्जाम्पल देना चाहती हूँ और समझाना चाहती हूँ कि हम क्या सोचते हैं और क्या करते हैं, उसमें कितना ज़मीन आसमान का फ़र्क है। देखिए, अभी जो मैं आपसे बात कर रही हूँ कि हम क्या सोचते हैं और क्या करते हैं, राइट?
हम्म।
कंसिस्टेंट इनकम का मतलब क्या होता है? महीने का दो परसेंट, पाँच परसेंट, राइट?
कि हाँ। हम्म, बिल्कुल। यस।
जितना पैसा आप लगाते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल, हम बहुत बड़ी कैपिटल जब बाइंग करते हैं options की तो नहीं लगा सकते, छोटा लगाएंगे। ओके, अब क्या होता है, लेटर से हमने दस हज़ार रुपये का कोई ऑप्शन खरीदा, राइट?
जी हाँ। ठीक है।
लेकिन जैसे ही वो ग्यारह हज़ार हुआ हम क्या करते हैं,
बेच देते हैं।
मतलब हम सेल कर देते हैं।
हाँ, क्योंकि मैम ऐसा प्रॉफिट दिख रहा है तो।
क्यों? हाँ, तो हम क्या बोलते हैं कि हमको टेन परसेंट प्रॉफिट मिल रहा है आज की आज, हम निकल जाते हैं। Am I right?
Yes ma'am,
तो इसके सामने आपकी लॉस कितनी हो सकती है?
पूरा टेन थाउजेंड मैम।
हो सकती है। लेना कितना चाहिए आपको?
हाँ, चलो जितना रिवॉर्ड है उतना ही फिर लॉस भी बेयर कर सकते हैं सर।
जब हम बात करते हैं किसी से भी options की, तो वो क्या कहता है, जब मैं दस हज़ार लगाता हूँ तो मुझे ऐसा call दो कि मैं पाँच हज़ार का मेरा एसएल होगा और टारगेट टेन थाउजेंड प्रॉफिट,
हम्म। ओ।
राइट?
हम्म।
अभी यहाँ पे क्या किया उन्होंने, सिर्फ हज़ार रुपये प्रॉफिट लेके निकल गए, लॉस में पूरा दस हज़ार खड़े,
हम्म। हम्म।
पूरा स्ट्रक्चर गलत हो गया।
बिल्कुल
अगर आप टेन परसेंट प्रॉफिट पे एग्जिट कर रहे हो या फाइव परसेंट प्रॉफिट पे एग्जिट कर रहे हो, तो लॉस में भी टेन परसेंट या फिफ्टीन परसेंट या ट्वेंटी परसेंट पे एग्जिट हो जाओ। लेकिन हमारे दिमाग में क्या रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा लॉस तो सिर्फ टेन थाउजेंड का होगा, इससे ज़्यादा तो होगा नहीं।
सही बात है।
तो, तो फिर लाखों की प्रॉफिट तक होल्ड कीजिए ना मेरे भाई। अगर आपकी सोच ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा मेरा दस हज़ार का नुकसान होगा, तो प्रॉफिट में भी तो लाखों की या दस हज़ार की या बीस हज़ार की जो आपने सोची है, अगर मान लो आपने दस हज़ार पे पच्चीस हज़ार की प्रॉफिट सोची है या बीस हज़ार की प्रॉफिट सोची है, तो कम से कम पाँच सात हज़ार तो मिनिमम प्रॉफिट उठा के लेके जाओ। आप हज़ार रुपया प्रॉफिट उठाते हो तो सोचो दस ट्रेड में मिला के आप दस हज़ार प्रॉफिट उठाओगे, लेकिन एक ही ट्रेड काफी है आपका पूरा कैपिटल वाइप आउट करने के लिए।
हम्म।
तो ये जो बेसिक कैलकुलेशन है ये कोई नहीं करता है, और इसी वजह से जो है लॉस हो रहे हैं मैक्सिमम।
सही बात है।
क्योंकि क्या होता है, हम सोचते कुछ और है, करते कुछ और है, और करने के बाद हमारी सोच कुछ और हो जाती है।
एकदम ऐसा बहुत बेसिक मैथ है बट काफ़ी डीप है ये कि प्रॉफिट में होल्ड करते ही नहीं हम।
बिल्कुल स-, और लॉस में हम दस हजार डूबने तक होल्ड कर लेंगे। और यही सोचो अगर किसी ने दो दो तीन तीन पांच पांच लॉट कर दिया तो मतलब पचास हजार रुपए गए, और वो जो पचास हजार रुपए गए तो वो जा रहे हैं, उसका दर्द नहीं हो रहा,
हम्म। वो तो रहा ही होगा मैम।
तो फिर उसको जीरो कैसे कर सकते हो? इस उम्मीद पे मैं एक एग्जाम्पल हमेशा अपने हर सेशन में देती हूँ, आज वही मैं यहाँ पर भी देना चाहूँगी। लेट्स से मेरे सामने कोई बिजनेस प्रपोजल आया है,
हम्म।
बस सुबह आने वाला ही है,
अच्छा। हम्म।
राइट, आज आ जाएगा शाम को या कल सुबह आ जाएगा। तो मैंने बैंक से लोन ले लिया या कहीं से भी लोन ले लिया, किसी फ्रेंड से लोन ले लिया और कबड़ में रख लिया एक बार, ठीक है,
हम्म। हम्म। हाँ।
इन एक्सपेक्टेशन की प्रोजेक्ट आ जाएगा।
Okay.
Have I done the right thing?
नहीं मैम।
Okay. अब वो कबड़ में रखा हुआ है और प्रोजेक्ट आजकल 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 हो रहा है। What should I do? Keep the money in cupboard?
No ma'am, वो फिर इंटरेस्ट लगेगा उस पैसे का।
तो फिर क्या करना चाहिए मुझे?
वो पैसे को वापस दे देना चाहिए।
कितने दिन के बाद?
इमीडिएटली दे देना चाहिए, जब प्रोजेक्ट आएगा तब ले लेंगे।
चलो मैं बोलती हूँ कि चार पाँच दिन में प्रोजेक्ट नहीं आया तो एक बार वापस कर दूँ, और जब वापस आएगा प्रोजेक्ट तब ले लूँ, तो कम से कम मेरा उतना दिन का राइट, गॉट इट।
हाँ मैम बिल्कुल। हम्म। हाँ। ब्याज तो नहीं लगेगा। यस।
ये बात आपको रियल लाइफ में समझ में आ रही है, लेकिन जब आप ऑप्शन बाय करते हो तो आपका इंटेंशन क्या होता है कि मोमेंटम आए और आपको इमीडिएटली चार पाँच दिन में उसका प्रीमियम डबल ट्रिपल हो जाए।
हम्म।
लेकिन अगर चार पाँच दिन में उसका मूवमेंट नहीं आया तो क्या प्रीमियम डीके रोज नहीं हो रहा है? तो एक चलो हमने चार पाँच दिन का डीके उठा के दे दिया, लेकिन इस एक्सपेक्टेशन में कि मूवमेंट आएगा, क्या मैं इसे पूरा महीना होल्ड करके जीरो कर सकती हूँ?
नहीं मैम, बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो
तो ये बात रियल लाइफ में समझ में आती है, यहाँ क्यों नहीं समझ में आती? भाई रिटर्न कर दो मार्केट को, जब मूवमेंट आएगा फिर ले लेंगे।
हम्म।
उम्मीद पे क्यों बैठे हो? उम्मीद पे दुनिया कायम है, ये प्रैक्टिकल लाइफ में, options में नहीं।
आपने रियल लाइफ को काफ़ी अच्छे से जोड़ा है ये options की चीज़ से।
फिर मैं अपने पहले वाले क्वेश्चन पे आऊँगी, या पहली जो मैंने स्टार्ट किया वहीं आऊँगी। लॉटरी की टिकट कितने रुपए की खरीदनी चाहिए, छोटे अमाउंट की कि लाखों की?
छोटे अमाउंट की ही करनी चाहिए।
तो आ गए हम वापस उसी बात पे जहाँ से मैंने स्टार्ट किया था।
जी मैम। तो मैम ये सब तो मुझे काफ़ी समझ में आने लग गया कि options में क्या-क्या चीज़ें होती है, और थोड़ा बहुत तो समझ में आ गया कैसे वर्क करता है, बट अभी भी काफ़ी चीज़ें हैं जो डाउट्स और आ रहे हैं मन में, जैसे वो डेल्टा और ग्रीक वाला चीज़ है जो हम आगे समझेंगे। तो आज का सेशन हम यहीं पर रखते हैं। अगर और भी हमारे व्यूअर्स के कुछ डाउट नए आ रहे हैं जो हम नहीं कवर कर पाए हैं तो वो कमेंट सेक्शन में डालेंगे, तो हम नेक्स्ट सेशन में वो कवर करने का ज़रूर ट्राई करेंगे।
तो फ्रेंड्स, ये जो सेशन था ना, ये मैंने एकदम बेसिक सेशन बनाया है, जिससे क्या है कि जो लोग ये नहीं जानते कि वो क्या ट्रेड कर रहे हैं, क्यों ट्रेड कर रहे हैं, क्या लॉस हो रहा है, क्या प्रॉफिट हो रहा है, जो ये कुछ नहीं समझ रहे थे, ये उनके लिए है। अब मेरी इच्छा हो रही है कि मैं ये एक सेकंड सेशन करूं जिसमें आपको ऑप्शन बाइंग, ऑप्शन सेलिंग दोनों बताऊं और उसके सारे वर्किंग के साथ में क्या लॉस क्या प्रॉफिट हो सकता है, Option Chain वगैरह सब। तो आप सीखना चाहते हैं क्या? बताना मुझे, अगर आप सीखना चाहते हैं तो मैं पक्का एक और सेशन करूंगी।
थैंक यू मैम ये सेशन हमारे साथ करने के लिए। अगर हमारे व्यूअर्स की और डिमांड आती है तो हम ये सेशन आगे भी कंटिन्यू करेंगे और इसके मल्टीपल एपिसोड्स बनाते जाएंगे जब तक हमारे स्टूडेंट्स की क्वेरी सॉल्व नहीं हो जाती।
आने दो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। अगर मुझसे डिमांड की जाएगी तो मैं बनाते जाऊंगी, जब तक डिमांड आती जाएगी तब तक बनाते जाऊंगी।
श्योर मैम। तो तब तक के लिए आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि मैम के जो एग्जिस्टिंग वीडियोस हैं वो भी आप तक पहुंचे और जो नए मैम वीडियोस बनाएंगे वो भी आप तक पहुंचते रहे। तो तब तक के लिए keep learning and keep practicing.